जब बहुमान आता है व्यक्ति के अंदर, जब भक्ति आती है व्यक्ति के अंदर, तो सम्मान अपने आप आ जाता है। और हम कह रहे हैं हम तो भक्त हैं महाराज जी, हम तो भक्त हैं, देव शास्त्र गुरु के भक्त हैं, भगवान के भक्त हैं। इधर अपने आप को भक्त मानते हो और उन सामग्रियों को जो सामग्री भगवान के अभिषेक आदि में काम में आती हैं, उनको किस तरह से आप दुर्व्यवहार करते हो। एक तरह से दुर्व्यवहार। कोई आपके घर में आपके कपड़ों को फेंक दे, लड़ने खड़े हो जाओगे तुम। ऐसे कपड़े को फेंकता है कोई? कल फिर पहनना नहीं है क्या जो इस तरह से फेंक रहे हो? तो तुम, तुम क्या, जो भी देश में सुनेंगे वो सबकी कहानी है ये। अभिषेक करने वाले जितने भी श्रावक हैं, आज तक हम इतना घूम लिए, कहीं भी ऐसे श्रावक नहीं मिले जो इन वस्त्रों की महिमा समझता हो। उन्हें लगता है क्या है, धोती दुपट्टा है, काम हो गया फेंको, काम हो गया फेंको, पुजारी धोता रहेगा, अब उनको क्या करना है, गमछा है, धोती दुपट्टा है। वहां ऐसे आप बाद में जाओ, दस बजे नौ बजे जाओ तो ऐसे चुटके ऐसे ढेरियां लगी रहती हैं जगह जगह, ऐसी इधर टॉवेलों की ढेरियां, मतलब कोई इधर पड़ी है, कोई उधर पड़ी है, कोई दुपट्टा पड़ा है, कोई ऐसे पड़ा है, ऐसे ढेर सा लग जाता है, इतना ढेर सा लग जाता है। उसको सम्मान बहुमान ही नहीं है कि वो वस्त्र हैं जिनको पहन के मैंने भगवान का अभिषेक किया था, कम से कम धो नहीं सकता तो वापस घड़ी करके रख दूं, वो सामने वाला चाहे खुलेगा और बढ़िया। तो तुम ऐसे असम्मान से फेंकते हो, फिर धोने वाला भी असम्मान से ही धोता है, वो भी लातों से उठा के नहीं, वो भी लात मारता है। ये अजीब अधिकरण है, बंद का कारण है कि जो वस्तु सम्मान के योग्य थी तुम उसका भी अपमान कर रहे हो। आप देव शास्त्र गुरु के भक्त नहीं हो सकते, आप देव शास्त्र गुरु के भक्त नहीं हो सकते। इसलिए आचार्य भगवान कहे भक्ति पहले समझना पड़ेगा। सिर्फ यहां पर कलश ढारना पूजन करना भक्ति नहीं है। यहां आकर कलश ढारना पूजन करना मात्र भक्ति नहीं है। अंदर में आस्था विश्वास श्रद्धा का होना भक्ति है। वो हमारे अंदर हमको ही नहीं पता है, वो हमारे अंदर हमको ही नहीं पता है, है कि नहीं है। और कोई यदि कह देता है तो हम ऐसे भड़क जाते हैं, ऐसे लड़ने लगते हैं जैसे कि सामने वाला हमारा शत्रु हो। और हर बार यही कहते हैं, यही है, यही टोकता रहता है, मैं यार देखो जब देखो तब, और तो कोई कोई कुछ नहीं बोलता।
सीसी को हमारी कमी दिखाई देती है, यही टुकता रहता है, यही बड़ा ज्ञानी बन गया, पंडित बन रहा है, बड़ा ग्रंथ पढ़ ली इसने। अरे अच्छी बात यदि कोई छोटा बालक भी कहे तो वो भी स्वीकार करना चाहिए। ऐसा नहीं सोचना चाहिए हम बड़े हैं तो हम छोटों की नहीं सुनेंगे। कोई भी बात यदि अच्छी हो तो बिल्कुल सह स्वीकार, अपनी कमी मानकर उसको स्वीकार कर कर सुधार करना चाहिए। नहीं पता तब तक गलतियां हो गई, उनका प्रायश्चित करना चाहिए और आगे गलतियां ना हो उसका संकल्प करना चाहिए। तब तो आप देवगुरु समय भत्ता कहलाएंगे। तो ऐसा ना हो, नहीं तो बहुत सारी ऐसी होती हैं। एक घर में हुई लड़ाई, किस बात पर? पानी की नाली निकालना था, गंदा पानी की नाली निकालते ना, इसको लेकर लड़ाई हो गई कि नाली यहां से निकलेगी कि यहां से निकलेगी। अब लड़ाई हो गई, सॉल्यूशन नहीं, पंचायत बिठाई गई, पंचायत बिठाई गई, विमल कुमार जी बैठे थे निर्णय करने के लिए। उन्होंने कहा भैया कायदे से नाली तो यहाँ निकलेगी, कायदा तो यही कहता है जिस तरह का व्यवस्था बन रही है। तो जिसने पंच बुलाई थी पंचायत, वो बैठ कहता है विमल कुमार जी बात तो आपकी बिल्कुल सत्य है, नाली तो यहीं से निकलनी चाहिए, सरपंचों की बात मंजूर है लेकिन नाली तो यहीं से निकलेगी। बात सरपंचों की मंजूर है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन फिर भी नाली तो यहीं से निकलेगी। तो ऐसी स्थिति हमारी है। महाराज सही बोलते हो, महाराज अच्छा बोलते हो, महाराज बढ़िया बोलते हो, करेंगे तो हम वही हैं, नाली तो वहीं से निकलेगी, भले आप कहीं बोलो। ऐसी स्थिति हमारी है। सुनते हैं, जानते हैं, समझते हैं, लेकिन करते वही हैं जो हमारी आदत में आ चुका है। आज भी तुम देखना, आज हमने बोल दिया ना, अपने कपड़े घड़ी करके रखना। विमल जी आखिरी में जाते हो क्या? मंदिर से आखिरी में जाते हो ना आप, तो हमारे पास से नौ, साढ़े नौ बजे, दस बजे तक। नहीं, आप हमारे पास से जाते हो ना तो नीचे आके देखना, आज भी, आज कहने के बाद भी तुम्हें दिखाई देगा। क्यों दिखाई देगा? है, ऐसे तो कहते ही रहते हैं। सुनो माताओं, उठाना महत्वपूर्ण नहीं है, वस्तु मिलना महत्वपूर्ण नहीं है, वस्तु पूर्व पुण्य के उदय से मिल जाती है। वस्तु मिलना महत्वपूर्ण नहीं है, वस्तु पूर्ण पुण्य के उदय से मिलती है। वस्तु का संरक्षण करना महत्वपूर्ण है। धन कमाना महत्वपूर्ण नहीं है, धन की को रक्षा कैसे करें। रिश्ते बनाना महत्वपूर्ण नहीं है, रिश्तों को बचाकर कैसे रखें।
रिश्ते तो दोस्ती मित्रता बनाना महत्वपूर्ण नहीं है, खूब बन जाएगी, लेकिन उसको आगे कैसे चला पाए ये महत्वपूर्ण होता है। ग्रंथों को निकाल के रख लेना, पूजा कर लेना ये नहीं है। अब उनके अंदर तुम्हारे चाल भरे हुए हैं, लौंग भरी हुई है, उससे ग्रंथ फट रहे हैं, कागज फट रहे हैं। आप तो फटाफट पूजन किए, इधर देखते देखते उधर चढ़ा रहे थे, तो एक आध बार किताब पे चढ़ा दी, चढ़ी गए। हम देखते तो ऐसे फेंकते हैं, गीले हुए तो ऐसे ऐसे झटकारते हैं, सो पूरे में फैल जाते हैं। अरे आराम से ऐसे कर दो थाली में, सो नहीं, अगर चावल थोड़ा गीला हुआ तो हाथ से चिपक जाएगा, और चिपक जाएगा और आपने तो अक्षत चढ़ा दिया, आपको तो ऐसा लगता है चढ़ाने के बाद ये तो अब पता नहीं क्या हो गया, हाथ खराब हो गया है तुम्हारा, और अब ये हम पुष्प उठाना है तो अक्षत का एक कण नहीं रह जाना चाहिए हमारे हाथ में चिपका हुआ, निर्माण हो गए तो हमारा हाथ ही, तो उसको ऐसे झटकारते हैं, ऐसे ऐसे, एक दाना चावल का ना रह जाए, फिर भला वो पूरे में फैल जाए थाली के चारों तरफ। मतलब एक आपने द्रव्य चढ़ाया, उसके बाद वो प्लेट को, उस हाथ को ऐसा अछूत सा समझने लगते हो, उस प्लेट में एक दाना न रह जाए, उसके लिए चाहे भले वो पूरा नीचे गिर जाए। चढ़ा दिया, जितना चढ़ गया चढ़ गया, रह गया, अरे ये कैसे बच गया, अरे हाथ में लग गया, ऐसे क्या है? ये भी अजीब अधिकरण है। जैसे इनसे कह रहे हैं, जिन वस्त्रों को आप अच्छे से, जिन वस्त्रों से पहनकर आप भगवान का अभिषेक करते हो, उन वस्त्रों को संभाल कर व्यवस्थित रखो, जिसे दूसरा भी उसको देख के सम्मान आए। घर में वस्तु आप व्यवस्थित रखते हो तो दूसरा भी उसको फिर व्यवस्थित रखता है, और आप अवस्थित फेंकते रहो। घर में, घर की देहरी पर पैर रखते हैं, घर का, घर के माहौल का पता चल जाता है। आप किसी घर में प्रवेश किए, इधर टॉवल पड़ी है, इधर झाड़ू पड़ी है, इधर कचरा पड़ा है, इधर बेडरूम में वैसे बिस्तर पड़े हुए हैं, इधर जूता चप्पल सब पड़ा है, आप समझ जाओगे यहाँ के रहने, रहने वाले लोग प्रमादी हैं। इस घर में रहने वाले लोग प्रमादी हैं, इनको घर, घर की साफ सफाई का कोई भी विवेक नहीं है, कहीं भी कुछ पड़ा हुआ है। वो जिस, जिस घर में पैर रखते से आप देखो, चाबी चाबियों की दिखा-, स्थान पर रखिए, जूते जूते के स्थान पर रखें, कपड़े कपड़ों के स्थान पर रखें, सब सब एकदम साफ सूप रखा है, एकदम नीट एंड क्लीन। आप भी भैया अपने जूते भैया कहाँ रखना देखो तो कहीं उतारना, ऐसे वैसे नहीं उतारेंगे। आप भी व्यवस्थित जगह पर ही उतारोगे। फिर जहां व्यवस्थित पड़ा तो आप भी कहीं भी उतार के नहीं घुस जाओगे। और आप देखोगे पैर तो गंदे नहीं है, जूते तो गंदे नहीं, इतना क्लीन नीट अच्छी स्थान है, अपन जाए पूरा गंदा गंदा दिखेगा भी। तो आप भी फिर हाथ पैर धो के व्यवस्थित होके अलर्ट रह के रहिए।
सामने वाला इतना साफ सु-, साफ सुथरा रह रहा है, मैं गंदा जाऊंगा तो अच्छा नहीं लगूंगा। तो जब सब लोग अपने कपड़े घड़ी करके रखेंगे तो एक दो बच जाएंगे तो उन्हें भी अपने लगेगा यार जब सब रख रहे हैं तो अपन खा अपन अपन अभी तो क्या है ना, किसने फेंका किसने फेंका पता ही नहीं, किसने फेंका किसने फेंका कि सभी ने फेंका तो पता नहीं। एक बार एक राजा ने अपने मंत्री से कहा, मंत्री जी तुम्हें पता है ये प्रजा मुझको कितना चाहती है, मेरे कहने पर ये कुछ भी कर सकती है। तो मंत्री कहें धोखे मत रहो महाराज, धोखे मत रहो महाराज। अरे धोखे में नहीं, सत्य बोल रहा हूं, मैं इनसे जो कहूंगा वो, वो ये करेगी प्रजा, इतना मुझे चाहती है। तो मंत्री कहता है ठीक है महाराज देख ले रहे हैं, आप इनसे बोलो कि एक लोटा दूध ले आए सब लोग। अरे इसमें क्या, बहुत छोटी कहा, तुम कुछ और भी मांगते बड़ा सा तो वो ले आते। ठीक है महाराज पहले इतने सी देख ले रहे कि ठीक है बुलवा दिया जाएगा, भेरी भरवा दी जाए। नगर में भेरी बोल दी कि राज आज्ञा है कि रात को अंधेरे में सबको एक लोटा दूध लाकर जो पास में सूखा कुआं है उसमें डालना है, एक एक लोटा दूध लाना है। सबने कहा अरे बहुत छोटी सी बात है, ला देंगे, इसमें क्या सी बड़ी, राजा ने और इतनी सी बात कही उसने, वो कहते तुम पूरी घर की भैंसों को ही का दूध पूरा निकाल के डाल देते, एक लोटे की क्या बात है। पूरे नगर में पंचायत बैठी, राजा का आदेश है, हाँ बिल्कुल सबने सर्वसम्मति से हाँ राजा का आदेश है बिल्कुल मानेंगे, और इतनी सी छोटी सी बात को कौन नहीं मानेगा। एक लोटा दूध कितना सा होता है, 200 ग्राम दूध होता है, दो पांच रुपए का दूध हुआ, 10 रुपए लीटर आता था पहले, तब तो बहुत महंगा हो गया। <laughs> हमने खरीदा है 8 रुपए लीटर में, तो ये 2 रुपए का हुआ 200 ग्राम दूध है। हाँ तो अब कितने का, उतना उस समय तो ऐसे ही था और फ्री था ऐसा, तो कितना कोई दिक्कत नहीं, चलो 200 एम एल दूध तो डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं। सब लोग तैयार हैं। रात को रात्रि हुई, अर्धरात्रि के बाद दूध डालना प्रारंभ किया गया। अमावस्या की रात थी, काली रात थी, घनघोर रात थी, और पूरी रात तांता लगा रहा। लोग अपने घर से दूध ले जाकर उस कुएं में डालते रहे, दूध ले जाकर उस कुएं में डालते रहे। राजा कहता है देखो मंत्री महोदय, सभी एक बार के आदेश पर सभी देखो पूर्व का गांव का एक भी ऐसा घर परिवार नहीं बचा जिसने दूध ना डाला हो। हाँ महाराज बात तो आपकी सही है, एक भी परिवार ऐसा नहीं बचा जिसने दूध ना डाला हो, सारे परिवार। चलो अपन देख के आते हैं कितना भर गया कुआं। देखा तो कुआं भरा हुआ था, लेकिन उसमें दूध का एक बूंद भी नहीं था। ये दूध कहां गया सारा? ये दूध कहां गया सारा? एक भी बूंद दूध की नहीं थी, उसमें पानी से कुआं पूरा भर चुका। राजा कहते ये क्या, सबने दूध डाला था, ये दूध पानी कैसे बन गया? मंत्री बोला देखा राजन, आपने कहा था दूध डालना, लेकिन सभी सोच रहे थे एक लोटा पानी डाल देंगे तो क्या फर्क पड़ेगा, दूध में पानी डालने से वैसे ही दूध जैसा दिखता है। तो हर व्यक्ति यही सोच रहा था एक लोटा पानी डालने से इतने सारे दूध में क्या पता चलेगा, अपन पानी डाल दो। सब लोग तो दूध डाल रहे हैं, अब सबने ही पानी डाला, अब किसने पानी डाला ये नहीं पता चल रहा। सब तो ये कि हम तो दूध ही डाले थे, पानी कैसे हो गया? तो वही स्थिति हमारी होती है, जब सब करते हैं तो पता नहीं चलता, पकड़ में नहीं आता। और जब कोई एक आध दो रह जाते हैं, वे सोचते हैं भैया अगर अब अपन ने डाला तो पकड़ में आ जाएंगे, अब फेंका तो पकड़ में आ जाएंगे। सब तो घड़ी करके रख रहे हैं, सम्मान से रख रहे हैं, और हम लात मार के फेंक के जा रहे हैं। इसलिए फिर वो भी उठा के सम्मान से रखने लगेगा। यही स्थिति घर में होती है। आप व्यवस्थित रहते हो तो घर के सदस्य व्यवस्थित रहना सीख जाते हैं। जैसे आपने कहा महाराज जी आप समय से खत्म कर देते हो तो आप भी तो समय से आने लगते हो। और हम असमय से खत्म करें, असमय से चालू करें तो आप भी असमय से आने। लोग कहते हैं लोग लेट आते हैं, कितने बजे का टाइम दो, आधा घंटा लेट चलते हैं। क्यों चलते हैं? कि उनको पता है हम समय पे आ भी जाएंगे तो आधा घंटा लेट शुरू करेंगे। उनको पता है हम समय से आ भी गए, सारे काम निपटा के बैठ भी गए, तो इनको करना आधा पौन घंटा बाद ही है, तो फिर क्यों नहीं आधा पौन घंटा बाद जाए। यदि समय से करेंगे, समय से बंद करेंगे, समय से चालू करेंगे, तो जिसको ललक होगी, जिसको सुनने की जिज्ञासा होगी, इच्छा होगी, वो समय से सभा में पहुंच जाएगा। आप व्यवस्थित रहोगे। इसलिए आचार्य ने कहा व्यवस्था करने की जरूरत नहीं है, स्वयं व्यवस्थित हो जाओ। तुम लोग नियम ले लो जितने बैठे हैं कि हम अपने कपड़ों को अपने हाथ से घड़ी करके साइड से रखेंगे, हम अपने कपड़ों को नहीं फेंकेंगे। जो कपड़े हमने पहने, भगवान का अभिषेक किया है जिन कपड़ों से, जिन कपड़ों से गुरु को हार दिया है, उन कपड़ों को हम अपने हाथ से घड़ी करके रखेंगे। विश्वास मानना, तुम इतनी तो लोग हो, इसमें 10-20 और आगे पीछे कर लो, इससे ज्यादा कोई नहीं है। तो जब इतने लोग घड़ी करेंगे तो आने वाले दस लोग अपने आप घड़ी कर देंगे। ये बच्चे तुमको जब देखेंगे कि बस तुमको घड़ी करके रखना पड़ता है तो ये स्वयं घड़ी करना प्रारंभ कर देंगे। और एक समय ऐसा आएगा, ये नियम हो जाएगा, ये आदत में आ जाएगा, वस्त्र उतार के कोई फेंकेगा नहीं, वस्त्र उतार के सब सम्मान से घड़ी करके रखेंगे तो कोई भी बाहर का जब व्यक्ति आएगा तो वो आपसे प्रभावित हो जाएगा। ओ हो हो, वो इधर फेंकने की कोशिश कर रहा था, तभी वो देखेगा ये भैया क्या कर रहे हैं, ये सब तो अपने अपने कपड़ों को घड़ी करके रख रहे हैं। वो फेंक भी देगा, उठाएगा फिर से, उसकी गठान खोलेगा और वापस घड़ी करके रखेगा। देख लेना आप, आप लोग ही अपने अंदर दृढ़ संकल्प कर लोगे, अपना अपना, दूसरे का नहीं, मैं अपना पहनूंगा, अपना घड़ी करके साइड से रखूंगा। ये वो वस्त्र हैं जिन वस्त्रों से मुझे कल भी भगवान का अभिषेक पूजन करना है, इनको मैं ऐसे लातों में ठोकरों में नहीं डालूंगा। एक अच्छी टेबल पर घड़ी करके सबको पता रहेगा ये अशुद्ध वस्त्र हैं, घड़ी करे भरे हैं लेकिन अशुद्ध हैं, बाद में उन्हीं को धो के डाल दिया जाएगा तो शुद्ध हो जाएंगे। तो ऐसा यदि हम अपने अंदर स्वयं संकल्प कर लेते हैं, मोदी जी कह रहे हैं भारत स्वच्छ भारत अभियान वे चलाए जा रहे हैं स्वच्छ, अब मंदिर स्वच्छ नहीं रख पाते। वे स्वच्छ भारत अभियान की बात करते हैं, स्वच्छता की बात कर रहे हैं, और हम अपने को ही गंदगी में रखते हैं। इसलिए स्वच्छ रहोगे, स्वस्थ रहोगे, स्वस्थ रहोगे तो प्रसन्न रहोगे। आप देखना, जब आप अपने हाथों से अपने कपड़े को घड़ी करके रखोगे, उस समय आपके परिणाम कितने प्रशस्त होंगे। आपको अगले दिन पहनने पे बहुमान आएगा, बहुमान आएगा, बहुमान, बहुमान समझते हो कैसे कहते हैं? बहुमान, आदर, आदर, आदर। ये कहते हैं ना, जिनवाणी का बहुमान करो, जिनवाणी आ रही है आप फटाक से खड़े हो गए, ये जिनवाणी वहां है, ये विराजमान हो रही है, खड़े हो गए। पहले सभाएं चलती थी ना, शाम को वाचना होती थी, तो क्या होते, सावधान, जिनवाणी आ रही है, तो सभी लोग अपने स्थान पर खड़े हो जाते थे। गद्दी पर जिनवाणी रखी विराजमान होती तो बहुमान करते थे, सिर पर रख के लेके जाते थे। अलबारी में रखना है तो सिर पर रख के लेके गए, लाना है तो सिर पर लेके आए। इसका नाम था बहुमान। बहुत मान देना, मान नहीं सम्मान देना उसको, बहुमान आना चाहिए। सम्यक ज्ञान का एक अंग है बहुमानाचार। सम्यक ज्ञान का एक अंग है बहुमानाचार कि ग्रंथ हमने रखे हैं यहां पर, इनको ऐसे नहीं छोड़ूंगा, ये जिनवाणी है, बहुमान आना चाहिए, मैं वापस अलमारी में अच्छे से जमा के जाऊंगा। देखो तो जिसने जमाए थे कितने अच्छे जमाए थे, लेकिन हमने इधर से खींचा, इधर से खींचा, इधर से खींचा, अब वो बड़ी के बीच में छोटी फंसा दी, छोटी के बीच में बड़ी फंसा दी, टेढ़ी आड़ी फंसा दी, पूरी सुंदरता बिगाड़ दी।
अगर हम जहां से वस्तु ली होती वहां पर रखते, वैसे ही रखते, तो आज भी वैसी सुंदर होती। लेकिन हमारे अंदर बहुमान ही नहीं जिनवाणी का, आदर ही नहीं हमारे अंदर। पढ़िए तो पढ़िए, पानी लगा तो पानी लगा, चाल भरे तो चाल भरे, फट रहे तो फट रहे, और बच्चे को और ले आएंगे साथ में एक आध, तो उसको और एक पकड़ा देंगे, तो वो बैठ के फाड़ता रहेगा। हाँ, पोते को ले आए साथ में, अब तुमको करनी थी पूजन और पोता कर रहा था ऊधम, तो क्या करें, ये पकड़ ले बेटा ले। सो एक उसको पकड़ा दी पुस्तक कोई सी पतली सी, और वो बैठा है जमीन पर पटक रहा है, खा रहा है, फाड़ रहा है, मोड़ रहा है। तुम तो अपनी पूजन लगे, जय जय जयनाथ परम गुरु होए, जिनवाणी फटे सो फटे, हमरो कल्याण होए। हैं, विकल्प ही नहीं हमको। माला पकड़ा दी, वो तोड़ रहा है, घुमा रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है, पैरों में बांध रहा है, खींच रहा है। आपका बहुमानाचार हमारे अंदर कोई भी विकल्प नहीं है, कोई भी नहीं है। आप देव गुरु समय भत्ता नहीं है।